एरीका पॉम बहुत ही ब्यूटिफुल इंजॉर प्लांट है विंटर सिजन में यह प्लांट अक्सर मर जाता है सर्वाइव नहीं कर पाता है उसके कुछ रिजन्स है जो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी विंटर सिजन में केर केसे करने हैं पानी केसे देना है फ सो इस वीडियो की एक एक लाइन बहुत इंपोर्टेंट है कि आप ध्यान से देखियेगा एरीका पाम एक सैड लिविंग प्लांट है सबसे पहले बात करते हैं कि विंटर सिजन में इसको आप रखे कहां आप इसको ऐसी जगे रखे हैं जहां पर इसको ब्राइट मिले या फिर सुबह की दो से तीन घंटी की दूप मिले आप इसको सबसे बैस्ट है कि विंडो के पास रखे या फिर डौर के पास रखे या कि समर सिजन में आपको ऐसी जगे बिल्कुल नहीं रखना है जहां पर इस पर डारेक सनलाइट गिरे अदर्वाइस इसमें टीप करते हैं बात करते हैं सोयल कैसी इसको ग्रोव करने के लिए इसको ग्रोव करने के लिए इसको क्यूंत मित्ति होनी चाहिए उसके लिए आपको 60 परसन गडंस वह लेनी है तो परหนar लेनी है और 10 परसेंट नीम कैख लेनी है और 10 परसेंट कोको पिट लेनी है मिट्टी में कोई भी काज कटकुड़ा या प्लास्तिक या कंकड वगेरा नहीं होना चाहिए एकदम साफ होनी चाहिए अब बात करते हैं विंटर सिजन में आपको इसको पानी कव देना है आप इस और वार्ट रिंग बिल्कुल नहीं करें अधरवाइस इसमें फंगस लगने की चांसे बहुत ज़्यादा होते हैं विंटर सिजन में आप इसे वीक में एक बार पानी दे अगर आप इसे इंडोर रख रहे हैं तो हो सकता है वहां पे पानी की रिक्वार्मेंट और कम हो इस पत्यों की उपर जो भी पानी जमा रहेगा वह सुख जाएगा और इंडिंग की टाइम में करेंगे तो वह नहीं सुखेगा और राद भर पत्ती घिली रहेगी और जिससे फंगस लगने की चांसे रहेंगे अगर विस्टिंग नहीं करते हैं तो इस तरीके से पोटन से होने लगती है अब बात करते हैं इसकी प्रूनिंग कैसे करें तो आपको जब भी इसमें कोई भी टीप ब्राउन दिखें या फिर डेट ब्रांचेज दिखें उनको तुरंद हटा दीजिए क्योंकि जो टीप ब्राउन हो चुकी है वो दूबारा से ग्रीन तो होगी नहीं इसलिए उनको आप हटा दीजिए और इससे प्लांच के एनरजी भी वेस्ट नहीं जाएगी एरीका पाम हमारा डेकोरेटीव प्लांट है इसलिए यह अच्छा नहीं लगगेगा अगर इसमें यह टिप ब्राउन हो जाएगी या कोई डेट ब्रांचेज दिखेगी तो इस ब्रांचे चे वो ड्राइ हो जाएगी जब भी आप नर्सरी से एरीका पाम को खरीदने जाए तो इस बात का विश्रेस ध्यान रखे कि आपको पाम हमेसा हेल्दी ही खरीदना है कोई भी फंगस लगा हुआ और किसी भी तरीके का डीजिस इंफेक्टेट प्लांट आपको नहीं लेना है अधर्वाइस वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा अब बात करते हैं एक प्लांट से कई सारे प्लांट कैसे बनाएं अगर आपका एरीका पाम तीन से चार साल पुराना हो गया है तो उसमें कई सारी ब्रांचे निकल आई होगी तो उन ब्रांचे को यानि की र निकल आई हैं आप देख सकते हैं इस तरीके से इसमें कई सारे बेबी पॉप्स निकल चुके हैं आप इनको सेपरेट करके दूसरा प्लान बना सकते हो यह वाला बेबी पॉप्स आप जो देख रहे हैं इसको हम सेपरेट कर लेंगे और दूसरे पॉट में लगा देंगे इसको एक नाइप की साइता से आप इस तरीके से कट का लीजिए इस तरीके से आप एक एरिका पॉप्स से कई सारी प्लांट्स तैयार कर सकते हैं पॉट की मिट्टी जब भी आपको ड्राई लगे या उपर से कॉम्पेक्ट लगे इस तरीके से आप उसमें निराई-गुडाई जरूर कीजिए इससे पानी अच्छे से एब्सॉर्ब रहेगा और एरेसम भी अच्छे से होगा यह देखी इसमें जो वाइट-वाइट नजर आ रहा है यह फंगस का अटेक है इसमें फंगस लग चुकी है और यह जो ब्लेक-ब्लेक सा लग रहा है यह भी फंगस है तो इसको हम कैसे रिमूव करें उसके लिए हमें किसका इस्प्रे करना है इसके लिए आपको पानी में 2-3 ml नीम ओयल मिलाना है और उसको मिक्स करके और किसी भी कोटन की साहता से आप स्टेम को अच्छे से क्लीन करें यह देखिए इस तरीके से आपको क्लीन करना है जिससे यह फंगस रिमूव हो जाएगी वीक में दो बार आप इस प्रोसेस को बिल्कुल करें जिससे यह फंगस दीरे- ऐसे तो विंटर सेज़न में एरिका पाम को फार्टीलाइजर की विसेर जबरत नहीं होती है बट हम अगर पौर्ट में इसे लगाते हैं तो कोई ना कोई टो हमें देना ही पड़ता है तो मैं इसे दो महींने में एक बार कावडंग कॉंपॉस्टीट देती है इससे प्लां देख सकते हो इसके बाल next मैं देती हूं seaweed fertilizer इसको वन लीटर वाइटर में 3-5 ml मिलाना है और mix करके जैसे अपन प्लांट को पानी देते वैसे ही आपको इस solution को प्लांट में दे देना है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe जरूर कीजिएगा I hope इस वीडियो में मैंने स